Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? आज हम पढ़ेंगे अपनी class 12th यानी कि class 12th की बुक आरोह का पार्ट तीन। पार्ट तीन है हमारा। इसके अंदर दो कविताएं दी गई हैं। पहली कविता है kavita ke bahane और दूसरी है baat sidhi thi par magar. ये कविताएं लिखी हैं कुंवर नारायण जी ने, हमारे सामने प्रस्तुत करी हैं। इन दोनों ही कविताओं को हम समझेंगे। सबसे पहले पहली कविता लेते हैं, kavita ke bahane. इन्होंने इस kavita ke bahane की कविता कहाँ कहाँ जाती है, कैसे कैसे विचरण करती है, ये प्रकृति के माध्यम से भी और बच्चों के माध्यम से इन्होंने हमको बताया है कि चिड़िया जहां पहुंच सकती, चिड़िया जहां तक पहुंचती है उससे कहीं ज्यादा अंदर तक जो है ये कविताएं पहुंच जाती हैं। तो क्या दिया है, कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने। बाहर भीतर इस घर उस घर, कविता के पंख लगा उड़ने के माने चिड़िया क्या जाने। अब क्या बोल रहे हैं वो, कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, यानी कविता वैसी ही उड़ान भरती है जैसी एक चिड़िया उड़ान भरती है। चिड़िया उड़ान भरती है और पूरे आसमान में कहीं पर भी तक चली जाती है, सब जगह चली जाती है। तो जैसे कवि चिड़िया जो है उड़ती है वैसे ही कविता के भी पंख होते हैं और वो भी सब जगह उड़ सकती है। कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने, मगर चिड़िया के उड़ने की अपनी एक सीमा है, वो हर जगह नहीं पहुंच सकती, अंतरिक्ष नहीं जा सकती। मगर कविता कल, कविता तो कल्पना में होती है और वो कल्पना का तो कोई सीमा ही नहीं है, वो जहां चाहे वहां तक उड़ सकती है। बाहर भीतर मतलब कहीं पर भी हो, कहीं घर पे, यानी कि इस घर उस घर, किसी भी घर चली जाए, मतलब चिड़िया इस घर जा सकती है, उस घर जा सकती है, बाहर जा सकती है, भीतर जा सकती है, सभी जगह जा सकती है। कविता के पंख लगा उड़ने के माने, तो चिड़िया जैसे इस तरीके से सब जगह जा सकती है, उसी तरह कविता के भी पंख होते हैं। कविता ने भी चिड़िया के पंख लगा लिए हैं, वो भी उड़ सकती है, वो भी इस घर उस घर कहीं भी जा सकती है, कहीं भी भी बाहर और भीतर जा सकती है। चिड़िया क्या जाने। और कविता के जो पंख होते हैं उसकी जो उड़ान होती है वो चिड़िया से कहीं ज्यादा ऊंची होती है, वो वहां पे भी पहुंचती है जहां चिड़िया नहीं पहुंच सकती। कविता तो कल्पनाओं के माध्यम से उड़ती है और चिड़िया क्या होती है, अपने पंखों के माध्यम से उड़ती है। तो उसका अपना एक खुद का क्राइटेरिया होता है कि हर जगह वो नहीं घुस सकती, लेकिन कविता कहाँ है, वो कहीं पर भी घुस जाएगी। तो अब इसका प्रसंग देखते हैं। सबसे पहले प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक aroh bhag 2 में संकलित कविता kavita ke bahane से उद्धत है। इसके रचयिता कुंवर नारायण है। कवि, कवि कविता की यात्रा के बारे में बताते हैं जो चिड़िया फूल से लेकर बच्चे तक की है। कवि का मानना है रचनात्मकता ऊर्जा पर सीमा के बंधन लागू नहीं होते, यानी कि कविता की जो रचनात्मकता है, उसकी जो रचना की जा रही है वो कल्पना है, तो उसको तो आप कहीं बांध ही नहीं सकते। भाई चिड़िया की सीमा है, फूलों की सीमा है, बच्चे तो हर जगह पहुंच जाते हैं क्योंकि वो कल्पना में हमारे मन के अंदर रहते हैं। तो यही चीज इन्होंने इन कविता के माध्यम से हमें बताई। प्रसंग सभी जगह एक ही रहेगा हमारा। व्याख्या क्या है? कवि कहता है कि कविता कल्पना की उड़ान है। इसे सिद्ध करने के लिए वह चिड़िया का उदाहरण देता है। साथ ही चिड़िया की उड़ान के बारे में यह भी कहता है कि चिड़िया की उड़ान सीमित होती है, किंतु कविता की कल्पना का दायरा असीमित होता है। वो कहीं पे भी कल्पना कर सकता है कवि। चिड़िया घर के अंदर बाहर या एक दूसरे के दूसरे घर तक उड़ती है, परंतु कविता की उड़ान व्यापक होती है। कवि के भावों की कोई सीमा नहीं है। कविता घर घर की कहानी कहती है, वह पंख लगाकर हर जगह उड़ सकती है। उसकी उड़ान चिड़िया की उड़ान से कहीं ज्यादा आगे तक होती है। आगे की देखते हैं कविता। कविता एक खिलना है फूलों के बहाने, कविता का खिलना भला फूल क्या जाने, बाहर भीतर इस घर उस घर, बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। अब उन्होंने बोला कविता उसी तरीके से खिलती है जिस तरीके से फूल खिलता है। फूल खिलता है, सुगंध देता है, उसी तरह कविता भी खिलती है और सुगंध देती है। कविता का खिलना भला फूल क्या जाने। अब कविता जब खिलती है तो वो क्या होता है, उसका खिलना फूल नहीं समझ सकता। क्यों? फूल एक निश्चित समय के लिए खिलता है और वो एक ही जगह खिलता है, अपनी जगह नहीं बदल सकता। मगर कविता क्या है, वो एक फूल बनकर सभी जगह उड़ सकती है। उसकी सुगंध आप सिर्फ फूल के आस, जैसे फूल की सुगंध फूल के आसपास रहती है, मगर कविता की जो सुगंध है वो उसके आसपास नहीं, मीलों, हजारों, करोड़ों मीलों तक रहती है। तो इसलिए उन्होंने बोला कि कविता का खिलना फूल नहीं समझ सकता क्योंकि उसकी सुगंध बहुत दूर तक जाती है। बाहर भीतर इस घर उस घर, जैसे फूल बाहर भीतर और इस घर उस घर सभी जगह खिलता है, वैसे कविता भी कहीं पर भी खिल सकती है। बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। अब बोल रहा है क्या, कविता बोल रहे हैं कि फूल तो एक समय के बाद मुरझा जाता है, मगर कविता तो हमेशा खिली रहती है। इसलिए फूल जो है वो कविता के समान नहीं होता, मगर कविता उससे कहीं ज्यादा समय तक फूली फली रहती है।
अब इसका प्रसंग क्या होगा? प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक aroh bhag 2 में संकलित कविता kavita ke bahane से उद्धत है। इसके रचयिता कंवर कुंवर नारायण है। कवि कविता की यात्रा के बारे में बताता है जो चिड़िया, फूल और बच्चे तक की है। कवि का मानना है कि रचनात्मकता ऊर्जा पर सीमा के बंधन लागू नहीं होते हैं। प्रसंग वही हमारा सेम ही है। अब इसकी व्याख्या को देखेंगे। कवि कहता है कि कविता की रचना फूलों के बहाने हो सकती है। फूलों को देखकर कवि का मन प्रफुल्लित रहता है, उसके मन में कविता फूल की भांति विकसित होती है। फूल से कविता का रंग, भाव आदि आते हैं, परंतु कविता के खिलने के बारे में फूल कुछ नहीं जानता। यानी कि फूल को देखकर हम कविता लिख सकते हैं, लेकिन कविता किस तरीके से खिल रही है ये चीज फूल नहीं समझ सकता। फूल कुछ समय के लिए खिलते हैं, खराब, खराब खुशबू फैलाते हैं, फिर मुरझा जाते हैं, उनकी परिणति निश्चित होती है। वे घर के अंदर बाहर, एक घर से दूसरे घर में अपनी सुगंध फैलाते हैं, परंतु शीघ्र ही नष्ट हो जाते हैं। कविता बिना मुरझाए लंबे समय तक लोगों के मन में व्याप्त रहती है। इस बात को फूल नहीं समझ सकता कि भाई फूल तो मुरझा गया, उसकी सुगंध भी उसके साथ खत्म हो गई, लेकिन कविता क्या हुई? कविता तो वो लोगों के मन में खिलती है और हमेशा तक के लिए खिली रह सकती है। अब इस कविता के आखिरी छंद में देखेंगे, कविता एक खेल है बच्चों के बहाने, बाहर भीतर यह घर वह घर, सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने। अब उन्होंने यहां पर बताया कि बच्चों को देखकर भी कविता होती है। कविता हम बच्चों को देखकर ही करते हैं। कविता एक खेल है बच्चों के बहाने, यानी बच्चे जैसे खेल करते हैं जो भी होते हैं उसी तरह उनके खेलों को देखकर भी कविताओं की रचना होती है। जैसे बच्चे इस घर से उस घर, यहाँ बाहर भीतर करते हैं, वैसे कविता भी वैसी ही होती है। सब घर एक कर देने, अब बच्चे जब दौड़ते हैं तो सारे घर उनके लिए एक जैसे होते हैं, कहीं पर भी भेदभाव नहीं होता, कुछ नहीं होता, क्योंकि उनके मन में, बच्चों के मन में किसी तरह का भेदभाव नहीं होता। तो वही चीज क्या है, किसी तरह का भेदभाव कुछ भी नहीं होता है। वैसा जिस तरीके से बच्चा कविता को समझ सकता है उसी तरीके से कविता भी बच्चे को समझती है। तो यहां पर बच्चा और कविता को सिमिलर कर दिया गया है कि बच्चे की जो कोमलता होती है, जो खुशबू होती है, जैसा वो बिखरता है, जैसी चंचलता होती है, वैसी ही कविता की भी चंचलता होती है। पहले प्रसंग देखेंगे। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक aroh bhag 2 में संकलित कविता kavita ke bahane से उद्धत है। इसके रचयिता कविर कुंवर नारायण है। कवि कविता की यात्रा के बारे में बताता है जो चिड़िया फूल से लेकर बच्चे तक की है। अब व्याख्या क्या है? कवि कविता को बच्चों के खेल के समान मानता है। जिस प्रकार बच्चे कहीं भी किसी भी तरीके से खेलने जा लगते हैं, उसी प्रकार कवि के लिए कविता भी शब्दों की ही क्रीड़ा है। वह बच्चों के खेल की तरह कहीं पर भी किसी भी तरह स्थान में प्रकट हो सकती है। जैसे बताया ना, बच्चों का खेल जैसा है वैसी ही कविता है। उनको भी देखकर, बच्चों को खेलते देखकर भी कविता प्रकट हो जाती है। वह किसी भी समय अपने भावों को व्यक्त कर सकती है। बच्चों के लिए सभी घर एक समान होते हैं, वे खेलने के समय अपने पराये का भेद नहीं रखते। इसी तरह कवि भी अपने शब्दों के आंतरिक व बाहरी संसार के मनोभावों के रूप प्रदान करता है। वह बच्चों की तरह बेपरवाह है, कविता पर कोई बंधन लागू नहीं होता। जैसे बच्चों पर कोई बंधन लागू नहीं होता, उनके लिए कोई अपना कोई पराया नहीं होता, वैसे ही कवि भी जब शब्दों का इस्तेमाल करता है, कविता जब पैदा होती है तो वो भी किसी भी बिना भेदभाव के ही उत्पन्न होती है। तो इस तरीके से जो हमारी प्रथम कविता थी kavita ke bahane, वो यहाँ खत्म हुई। अब हमारी दूसरी कविता baat sidhi thi par magar। कवि ने बात शुरू करी, वो धीरे धीरे वो शब्दों का ऐसा जाल बुनते गए कि वो कविता उलझती चली गई। तो उसी के बारे में उन्होंने बताई, baat sidhi thi par शब्दों के प्रयास से वो बहुत ही उलझती चली गई। उसी बात का इस कविता के माध्यम से उन्होंने यहाँ पर पेश किया है। क्या है? baat sidhi thi par एक बार भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा की उल्टा पलटा तोड़ा मरोड़ा घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए, लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। क्या कह रहे हैं? बात बहुत सीधी थी जो मैं कहना चाह रहा था, मतलब मैं लोगों को मंच पे खड़े होकर कविता सुना रहा था। बात बहुत सीधी थी, भाषण दे रहे, कविता सुना रहे, बहुत ही सीधी बात थी, पर भाषा को और रोचक बनाने के चक्कर में बहुत ही टेढ़ी होती चली गई। जो बात सीधी थी वो भाषा के चक्कर में बहुत टेढ़ी होती चली गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा की उल्टा पलटी। अब उस बात को सीधी करने के चक्कर में मैंने भाषा को और थोड़ा सा उलटना पलटना शुरू किया कि बात जो है फिर से पहले की तरह सीधी हो जाए। तोड़ा मड़ोड़ा मतलब शब्दों को तोड़ा और मरोड़ा, घुमाया फिराया कि थोड़ा सा बातों को, लाइनों को, शब्दों को थोड़ा सा घुमाने फिराने की कोशिश करी कि बात बने, कि कोशिश करी कि बात बन जाए, मतलब बात सीधी हो जाए, जो टेढ़ी हो गई थी वो सीधी हो जाए, या फिर भाषा से बाहर आ जाए। जिस भाषा के चक्कर में हमने उस बात को टेढ़ी किया था उस भाषा से निकलकर वो बात सीधी हो जाए।
लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती गई और उस भाषा से बाहर निकालने के चक्कर में बात जो है वो पेचीदा और पेचीदा और पेचीदा होती चली गई। बात यहां पर यह समझाई जा रही है कि जब हम किसी से बात करते हैं तो अपने बात को समझाने के लिए हमेशा सीधे सरल शब्दों का हम इस्तेमाल करें। हम भाषा को प्रभावशाली बनाने के चक्कर में ऐसे शब्दों का समावेश कर देते हैं कि वो बात उलझती चली जाती है और सामने वाले के समझ में ही नहीं आती है। और फिर हम उसको जब सीधा करने की कोशिश करते हैं तो उसको जब और घुमाते फिराते हैं तो वो और ज्यादा मुश्किल होती चली जाती है। तो प्रसंग क्या है? प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक aroh bhag 2 में संकलित कविता baat sidhi thi par से ली गई है। इसके रचयिता कुंवर नारायण है। इस कविता में भाषा की सहजता की बात कही गई है और बताया गया है कि अक्सर चमत्कार के चक्कर में भाषा का दुरुपयोग हो जाता है। मतलब हम भाषा को एकदम चमत्कृत बना दें, इस चक्कर में हम ऐसे शब्दों को डाल देते हैं कि वो भाषा ही एकदम बेकार हो जाती है। कवि कहता है कि वह अपने मन के भावों को सहज रूप से अभिव्यक्त करना चाहता था। खत समाज की प्रकृति को देखते हुए उसे प्रभावी भाषा में के रूप में प्रस्तुत करना चाहता था। मतलब जो वो भाषा बोल रहा था उसे प्रभावी रूप से प्रस्तुत करना चाहता था, पर भाषा के चक्कर में भावों की सहजता नष्ट हो गई। मतलब भाषा को प्रभावशाली चक्कर बनाने में जो उसका अंदर का मर्म था वो कहीं गायब हो गया। कविता कवि कहता है मैंने मूल बात को कहने में शब्दों, वाक्यांशों, वाक्यों को आदि को बदल दिया। मतलब उसमें बहुत सारे इनोवेटिव पर्यायवाची, अनेक आरती, व्याख्यांश, सभी सब चीजों को हमें इस्तेमाल करता चला गया। फिर उसके रूप में रूप को बदला धीरे धीरे, हर भाई जब ये सब चीजें बदलेंगे तो रूप भी बदलता जाएगा। शब्दों में उलट पुलट का प्रयोग किया। कवि ने कोशिश की थी कि या तो इस प्रयोग में उसका काम बन, बच जाए या फिर वो भाषा के उलट फेर के जंजाल से बच जाए। जो मतलब अर्थात जो भाषा, जो बात वो बोलना चाह रहा था वो बहुत उल्टी सीधी हो गई थी। वो चाह रहा था कि ये इनको फिर से सीधा करके वो लोगों के सामने प्रस्तुत कर दे, परंतु कवि को कोई सफलता नहीं मिली, उसकी भाषा और जटिल हो गई। अब वो जो कोशिश कर रहा था भाषा को सीधी करने की, लेकिन वो और ज्यादा मुश्किल होती चली गई। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेच को खोलने की बजाय उसे बेतरह कसता चला जा रहा था, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाहवाही।
अब यहाँ पे इनकी जो बात टेढ़ी हुई उसको उन्होंने कुछ अलग माध्यम से भी बताया है। पेंच देखा है आपने, पेंच उसमें चूड़ी बंधी होती है, उसके माध्यम से इन्होंने हमें समझाने की कोशिश करी। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना, अब जो चीजें उलझ रही थी मैंने उसको धैर्य से समझा ही नहीं कि मुश्किलें कहां से पैदा हो रही। सोचता समझता तब उसको, लेकिन मेरे अंदर वो धीरज ही थी नहीं था कि मैं इस बात को समझता और फिर उसे सुलझाता। मैं पेच को खोलने की बजाय, अर्थात उस भाषा को सुलझाने के बजाय मैं उसे और पेच बताया ना, पेच को खोलने के लिए हमें उल्टा घुमाना पड़ता है, फिर ऐसे घुमाना पड़ता है, दो तरीके से, एक तरीके से बंद होता है, एक तरीके से कसता है। तो वही उन्होंने बताया कि भाषा को मैंने पेच की तरह खोलने की बजाय उसे और कसता चला गया, यानी कि मैं सोच रहा था कि मैं इसको खोल दूं पेच को, लेकिन मैं उसे खोलने की बजाय वापस मैं उल्टा उसको कसता चला गया। अर्थात मैंने, मेरी कोशिश थी कि मैं भाषा को, जो बात अपनी समझाना चाह रहा था लोगों को, मैं समझाऊं, लेकिन वहां पर उल्टी बात, भाषा मेरी और उलझती चली जा रही थी। क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाहवाही। क्योंकि ये जो मैं कार्य कर रहा था, अर्थात कविता को सुलझा, मतलब जो मैं कविता पढ़ रहा था उसको सुलझाने की बजाय उसे कसता जा रहा था और उलझाता चला जा रहा था। ये जो मैं कार्य कर रहा था इसमें वहां पे मौजूद सभी लोगों की तालियां और वाहवाही मुझे सुनाई दे रही थी, तो मैं उसे खोलने की बजाय और कसता चला जा रहा था। हो जाता है ना कि हम वाहवाही, अरे भाई हम तो सही कर रहे हैं, और हम चीज को समझ नहीं पा रहे कि हम एक तरीके से उसको गलत कर रहे थे। प्रसंग क्या है? प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक aroh bhag 2 में संकलित baat sidhi thi par से ली गई है। इसके रचयिता कुंवर नारायण ने। इस कविता में भाषा की सहजता की बात कही गई है। व्याख्या क्या है? कवि कहते हैं कि जब उसकी बात पेचीदा हो गई तो उसने सारी समस्या को ध्यान से नहीं समझा। हल ढूंढने की बजाय वह अधिक शब्द जाल में फंसता चला गया। बात को पेच खुलने के स्थान पर टेढ़ा हो गया। कवि उसे अनुचित रूप से कसता चला गया, इससे भाषा और जटिल हो गई। शब्दों के प्रयोग पर दर्शक उसे प्रोत्साहन दे रहे थे और उसकी प्रशंसा कर रहे थे, इसलिए वो और उलझता चला गया कि भाई हम खोलें कि और हम और शब्दों, डिफिकल्ट शब्दों का और इस्तेमाल करें। अब आखिरी छंद में क्या दिया है? आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह भाषा में बेकार घूमने लगी। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से ना तो उसमें कसाव था। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझे झेल रही थी। मुझे पसीना पोंछते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? अब क्या हुआ, बात बहुत उलझ चुकी थी और कवि को जिस बात का डर लगा रहा था वही बात डर शुरू हो गया, वही चीज घटना शुरू हो गई। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। कवि को डर था कि कहीं ये बात इतनी ना उलझ जाए कि हम इसको खोल ही ना पाए, और वही डर साबित हुआ। जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वो भाषा में बेकार हुई। जैसे पेच है, जोर जबरदस्ती से क्या होता है, वो फ्री हो जाता है, तो वही हुआ। यहां पर हमने इतने ज्यादा शब्दों का इस्तेमाल कर लिया कि वहां भाषा का जो मतलब हम निकलना चाहिए था वो चीज उन शब्दों के बीच में ही उलझ कर रह गई। फिर आखिरकार उन्हें क्या करना पड़ा, हार के मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। अब जब उसकी चूड़ी मर जाती है पेच की तो क्या होता है, हम कील की तरह उसको ठोक देते हैं। वही चीज हुआ कि उसने, मैंने जब उस बात की चीज मर गई कि जब वो बात साबित ही नहीं हो पा रही है तो मैंने उस बात को उस जगह छोड़ के उसी वही उसी जगह उसका अंत कर दिया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से ना तो उसमें कता, कसाव था, ना तो एक बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह, मतलब ऊपर से तो वो भाषण, वो कविता एकदम सही लग रही थी, लेकिन अंदर से उस कविता का कोई भी अर्थ नहीं था। जैसे कि कैसे बात ने एक शरारती बच्चे की तरह, जैसे एक शरारती बच्चा होता है ना, वो हर बात को झेल लेता है, आप उसको जितना भी डांटो सब कुछ करो वो झेल लेता है। उसी तरीके से मेरी बात को भी वहां पर मौजूद सभी लोगों ने झेल लिया था, जैसे एक शरारती बच्चा सारी बातों को झेल लेता है। मुझे पसीना पोंछते देखकर, अब जब मेरी बात इतनी उलझ गई थी तो मेरा पसीना, मैं बहुत विचलित था, तब मेरी अंतरात्मा ने मुझसे पूछा, क्या तुमने शब्दों का सही इस्तेमाल नहीं सीखा था? यानी कि जब आप कविता लिखने बैठे तो शब्दों का सही इस्तेमाल सही संतुलित तरीके से करना पहले जरूरी होता है। तो जब मेरी बात बिगड़ गई और मैं पसीने को पोंछ रहा था संभालते हुए, तो यही मेरे अंतरात्मा ने पूछा, क्या तुमने शब्दों का सही इस्तेमाल नहीं सीखा था? क्या होगा यहाँ पर? प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक aroh bhag 2 में संकलित कविता baat sidhi thi par से ली गई है। इसके रचयिता कुंवर नारायण हैं। इस कविता में भाषा की सहजता की बात कही गई है और बताया गया है कि चमत्कार के चक्कर में भाषा कैसे धरू और अप्रभावी हो जाती है। अब व्याख्या क्या है इसकी? कवि अपनी बात कहने के लिए बनावटी भाषा का प्रयोग करने लगा। परिणाम वही हुआ जिसका कवि को डर था। जैसे पेच के साथ जबरदस्ती करने पर उसकी परडियां समाप्त हो जाती हैं, उसी प्रकार शब्दों के जाल से उलझकर कवि की बात का प्रभाव नष्ट हो गया।
वह बनावटीपन में खो गई, उसकी अभिव्यंजना समाप्त हो गई। मतलब जो हम बात कह रहे थे उसका जो प्रभाव पड़ना चाहिए था वो शब्दों के चक्कर में उतना प्रभाव नहीं पड़ पा रहा था। अंत में कवि जब अपनी बात को स्पष्ट नहीं कर सका तो उसने अपनी बात को वहीं पर छोड़ दिया, जैसे पेच की चूड़ी समाप्त हो जाने पर उसे कील की तरह ठोक दिया जाता। जब प्रभावी नहीं हो पाई तो उसने अपनी बात उसी जगह छोड़ दी। ऐसी स्थिति में कवि की अभिव्यक्ति बाहरी तौर पर कविता जैसी लगती है, परंतु उसमें भावों की गहराई नहीं है। मतलब बाहर से आप पढ़ेंगे तो कविता है मगर अंदर भाव नहीं है, शब्दों में ताकत नहीं है, कविता प्रभावहीन हो गई है। जब वह अपनी बात स्पष्ट ना कर सका तो बात ने शरारती बच्चे के समान पसीना पोंछते हुए कवि ने पूछा, क्या तुमने कभी भाषा को सरलता, सहजता और सुविधा में प्रयोग करना नहीं सीखा? यानी शरारती बच्चा जैसे होता है उसी तरीके से उससे पूछा गया, क्या तुमने कभी भी इन सब चीजों का सही इस्तेमाल करना नहीं सीखा? तो यहां पर यह चीज इस कविता के माध्यम से हमको बताई गई है कि हमेशा अपने बातों को इस तरीके से सामने रखिए, बहुत ज्यादा मतलब उसके अंदर वर्ड्स को इस्तेमाल नहीं करिए जिससे वो बात बिगड़ जाए। हमेशा ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करिए जो आप कहना चाह रहे हैं वो प्रभावशाली ढंग से दूसरों के सामने आ सके। तो इस तरीके से इस पार्ट में जो दो कविताएं थी दोनों की व्याख्याएं यहाँ पर समाप्त होती हैं। इसके प्रश्न उत्तर हम अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you, bye bye.